कि प्यार इतना न करो कि मैं बिगड़ जाऊं, प्यार इतना न करो कि मैं बिगड़ जाऊं, कभी डांटो कभी फटकारो कि मैं सुधर जाऊं। मेरे कहने का मतलब है कि जो सत्ता पक्ष के लोग होते हैं उनको पत्रकार बंधु जो हैं उनको आईना दिखाते हैं। पत्रकारिता की स्वतंत्रता को बाधित नहीं करना चाहिए, लेकिन व्यक्तिगत रूप से अच्छे आदमी हैं और मेरे छोटे भाई जैसे हैं, मेरा उनका अच्छा अच्छा रिश्ता है। देखिए,
जाइएगा उनसे मिलने।
हाँ, हम उनसे मिलते भी रहते हैं, जाएंगे भी मिलने, हमारे छोटे भाई जैसे हैं। और जब इतने पॉपुलर नहीं थे, जब नए-नए आए थे तो भी हमारे से अ, मिलते थे, हमसे हमारे पास आते थे, मैं भी उनके पास जाता हूँ। और अ, पत्रकारिता से अलग हट के हमारा उनका एक भाईचारगी है। अब ये अलग बात है कि कभी मैं उनके उनसे मिलने जेल में, जेल गेट पे नहीं गया। मुझे लगा कि अ, जेल गेट पे कैमरा लगा रहता है और जेल गेट पे जाना किस सेंस में कोई क्या लेगा क्या नहीं लेगा, है ना। लेकिन प्रेम जो है उनसे मेरा अटूट है, बढ़िया है, अच्छे आदमी है, समय समय पे मुद्दों को उठाते हैं भी है अच्छे तरीके से, है ना। कोई तो आदमी बोलने वाला होना चाहिए। देखिए, एक छोटा सा अ, एक छोटी सी बात है कि प्यार इतना ना करो कि मैं बिगड़ जाऊं, प्यार इतना ना करो कि मैं बिगड़ जाऊं, कभी डांटो कभी फटकारो कि मैं सुधर जाऊं। मेरे कहने का मतलब है कि जो सत्ता पक्ष के लोग होते हैं उनको पत्रकार बंधु जो हैं उनको आईना दिखाते हैं। पत्रकारिता की स्वतंत्रता को बाधित नहीं करना चाहिए। हाँ, और अ, पत्रकारिता में आज़ादी होनी चाहिए। माने आप ही हैं, आपको हम अ, मतलब स्वतंत्र नहीं करेंगे तो आप डर डर के क्या पूछेंगे हमसे? तो आप हमारी चाटुकारिता करने तो आए नहीं हैं, हमारा विज्ञापन करने तो आए नहीं हैं, आप तो निष्पक्षता में हैं, है ना। बाकी जो जिन बातों को लोग लेकर के उनके ऊपर केस हुआ, मामला दर्ज हुआ, उसमें क्या सच्चाई है क्या है, तो कानून का काम है। लेकिन व्यक्तिगत रूप से अ, अच्छे आदमी हैं और मेरे छोटे भाई जैसे हैं, मेरा उनका अच्छा अच्छा रिश्ता है।
शायद आप भी जाएं उस दिन।
अ, मैं आज या कल में जाने वाला हूँ, है ना। मनीष जी भी अच्छे आदमी हैं, तो दो अच्छे आदमी आपस में मिलने जुलने का प्रोग्राम बनाए होंगे।
हमारा प्रयास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपना राय दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद।